हेलो गाईज, तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था, जी एन ने फिल गैदरिंग का पहला राउंड पार कर लिया था और अब बारी थी दूसरा राउंड शुरू होने की, दूसरा राउंड शुरू हो गया था, इस राउंड में पार्टिसिपेंट्स को सभी अलकिमिस् कुछ जड़ी बुटियां इकटा करनी थी, और 10 दिन के अंदर उजड़ी बुटियां इकटा करकर फिल रेल्म से बाहर आना था, वरना वो कॉंपटिशन से बाहर हो जाते, एक के बाद एक एलकिमिस्ट एल्डर से चीजें लेकर फिल रेल्म के अंदर जाने लगते हैं, अ और उनसे नक्षा, जड़ी बुटियों के लिस्ट और एंटरें स्टोन लेकर फिल रेल्म के अंदर चले जाते हैं, लेकिन जाने से पहले एक बार के लिए काविंग जियान को देखती है, उसके चेहरे पर अभी के लिए गुसा था, जैसे उसे जियान का बीहेवियर बिल् जियान उस एल्डर के पाथ जाने लगता है, लेकिन तब अचानक से उसे अपने पीछे कुछ मैसूस होता है, और जियान पीछे मुड कर देखता है, उसके पीछे अभी के लिएक लड़का खड़ा था, इसे देखकर जियान चौक गया था, क्योंकि ये लड़का कोई और बलकि प्रोफांड जौन सेक्ट का चैन जियान था, जिसने हाल अप सोल के ओल्ड मु को जियान की जानकारी दीती, और इसी की वज़े से ओल्ड मु जियान को मारने आया था, चैन जियान को देखकर जियान को गुस्सा आ जाता है, वो गुस्से से चैन जियान को गुरने ल लगता है दियन के पास पहुंचकर वो हस्ते वे कहता है मुझे लगा नहीं था तुम ओल्ड मुझे हमले से बच जाओगे खेर कोई बात नहीं अंदर जाकर मुझे तो मौका मिलेगा ही तब मैं तुम्हें तुम्हारे ओकाद दिखा दूँगा और तुम्हें नर्क पहुंच दूँगा ये सुनकर दियन हसने लगता है और कहता है कोशिश करना कि तुम मुझे अंदर ना मिलो वरना मैं इस बात की गैरिंटी देता हूँ कि तुम प्रोफाउंड ज्वान से के आखरी वन्शज होगे और मेरे हाथों मारे जाओगे इसके बाद प्रोफाउंड ज्वा एल्डर के पास जाता है और उससे चीजें लेकर वो भी पिल रेल्म के अंदर चला जाता है इधर अब जियन की बारी थी जियन जल्दी से एल्डर के पास जाता है और उनसे नक्षा जड़ी बूटियों की लिस्ट और एंटरें स्टोन लेकर पिल रेल्म के अंदर एंटर क बडी से सुरंग से पार होते हुए जियन अचानक सीह जगा पर पहुंच जाता है इस जगा पर काफी उचे उचे पेड थें थाथीसाथ इस जगा पर एक अजीब सा पीलापन छाया हुआ था बाहर की दुनिया में शाम के वक्त जैसा पीलापन स्छाया हुता है अभी के जब भी भागते दौरते थे तब उनके शरीर से एक पीले रंग की एनरजी निकलती थी इसे उनकी स्पीड काफी ज़ादा बढ़ जाती थी ZN अपने आसपास देखती हुए कहता है क्या यही वो खतरनाक पिल रेल्म है जिसके बारे में बार्ट से भी बात कर रहे थे देखने से तो इतना खतरनाक नहीं लग रहा है ZN जानता था भले अभी के लिए देखने से पिल रेल्म खतरनाक ना लगता हो पर यह खतरनाक होगा जरूर वरना कभी भी इसे पिल गयादरिंग का हिस्सा नहीं बनाते कभी भी पिल गैधरिंग का दूसरा रहो पिल रेल्म के अंदर नहीं रखते VN आसपास की जगह को देखता है एक जगह पर काफी powerful energy थी जो level बढ़ाने में काफी काम आ सकती थी पर इस energy में demonic energy mix थी ऐसे में किसी के लिए भी energy absorb करकर अपना level बढ़ा पाना काफी ज़्यादा मुश्किल होता ना तक कि ऐसा भी हो सकता था absorb करने के बाद कोई इनसान अपना control हो दे इसलिए इस energy को absorb ना करना ही best option था VN अब अपनी space store ring से वो जड़ी बूटियों के list निकालता है जो उसे elder से मिली थी VN सभी जड़ी बूटियों के नाम देखता है और strong जाता है क्योंकि ये सभी जड़ी बूटियों बहुत ज़्यादा कीमती थी और काफी high grade की थी SMA ने ढून पानना काफी ज़्यादा मुश्किल होने वाला था VN अपने पास मौजूद नच्चा खोलता है उस पर इन जड़ी बूटियों की location को mark पिया गया था लेकिन वो area इतना बड़ा था कि अगर VN उसने बड़ी area में इतनी चोटी जड़ी बूटिया ढूनने जाता तो उसे भूँआ टाइम लग जाता और उसके पास ऐसा करने के लिए सुट बस दिन थे VN वहां से जाने ही वाला था लेकिन तभी अचानक से वहां पर कुछ और लोग आ जाते हैं जो उसी रास्ते से यहां पर आये थे जिस रास्ते से VN यहां पर आया था वो लोग आसपास की जगा को देखने लगते हैं अभी वो लोग आसपास की जगा को देखी रहे थे तभी आचानक से जमेर के अंदर से एक बड़ा सा साम बहार आ जाता है जो कोई और नहीं बलकि सेंट सर्पेंट वीस था सेंट सर्पेंट वीस्ट एक बहुती पावरफुल वीस्ट होता है कभी कभी ये वीस्ट रैंक 6 पर भी पहुंच जाता है लेकिन अभी जो सेंट वीस्ट आया था तो देखने में रैंक 5 का लग रहा था वो सेंट वीस्ट जल्दी से बाहर आकर एक एलकिमिस्ट पर हमला कर देता है और उसे एक ही हमले में मार डालता है अचानक से सेंट वीस्ट के वहाँ आ जाने से काफी लोग दर गए थे और कुछ लोग तो दर के मारे वहाँ से भाग भी गए थे सेंड़ीश एनकी मिश्टों पर हमला करने आगे बढ़ने लगता है लेकिन तभी हवा में से कहीं से एक बड़ी सी रौड आती है जो सीधा उस सेंड़ीश के अंदर भुझ जाती है और एक हमले से उस सेंड़ीश मारा जाता है सभी लोग अचानक से इस हमले से खुश हो जाते हैं क्योंकि इस हमले ने सेंड़ीश को मार दिया था मतलब उन लोगों की जान बच गई थी सभी लोग हमला करने वाले को देखने लगते हैं आसमान में अभी कले एक इंसान उड़ रहा था इसके पीट पर डोई कोई विंग से इसे देखकर लग रहा था कि ये आदमी बहुती जादा पावरफुल है और वो पावरफुल था भी क्योंकि उसने सैंड़ीश को एक हमले में मार दिया था सभी लोग अभी खुशी हो रहे थे सभी वो आदमी जल्दी से अपनी रोड से एक एलकेमिश पर हमला कर देता है उसका हमला सीधा जाकर उसे एलकेमिश से टकराता है और वो एलकेमिश कॉम्पेटिशन से बाहर हो जाता है क्योंकि उस हमले ने उस एलकेमिश को घायल करने के साथ-साथ उसका entrance टोन भी तोट दिया था अचानक से इस बदलाव से सभी चौंक जाते हैं कुछ दिर पहले सभी को लग रहा था कि ये आदमी अच्छा है पर अभी के लिए सभी लोग समझ गए थे कि ये आदमी बिल्कुल भी अच्छा नहीं है सभी लोग दरकर पीछे हटने लगते हैं सभी वो आदमी जमीन पर उतरता है और उस stand serpent beast के पाँ जाकर उसकी body को एक लाट मारकर दूर फेंग देता है जैसी हुए ऐसा करता है जमीन के अंदर उसे एक बड़ा सा चेद दिखाई पड़ता है वो आदमी उस चेद में अपना हाट डालता है और वहाँ से एक बड़ा सा फल निकाल लेता है जीन उस फल को देखकर चौंक जाता है क्योंकि ये फल एक बहुती rare medicinal ingredient था जो बाहर की दुनिया में ढूनना काफी जादा मुश्किल होता था जीन ध्यान से उसे देखने लगता है देखने से एक फल लगबग हजार साल पुराना लग रहा था ऐसे में इसकी कीमत बाहर की दुनिया में काफी जादा उची होती बाकी के एलकेमिस भी उस आदमी के हाथ में उपल देख लेते हैं वो सभी उस आदमी से उपल सीरना चाते थे पर किसी की भी आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं हो रही थी वो आदमी एक फल के लिए सभी को देखता है और उन्हें घूरते वे कहता है अगर तुम लोग मरना नहीं चाते हो कॉम्पेटिशन से बाहर नहीं होना चाते हो तो चलो जल्दी से भाग जाओ उसकी बात सुनकर वो सभी लोग वहां से भाग जाते हैं किसी में भी उससे लड़ने की हिम्मत नहीं थी वो आदमी उस फल को लेकर उचालने लगता है वो अभी उसे हवा में उचाल ही रहा था सभी अचानक से कहीं से एक पावर्फुल सक्षन पोर्स आदाता है और वो फल हवा में उड़कर एक डायरेक्शन में जाने लगता है वो आदमी उस फल को पकड़ने की काफी कोशिश करता है मगर वो उसे पकड़ नहीं पाता है अचानक से वो फल एक लड़के के हाथ में पहुँच जाता है वो आदमी इस लड़के को ध्यान से देखने लगता है और उसे गुस्ते से कहता है लड़के मुझे मेरा फल लोटा दे ये लड़का कोई और नहीं बलकि जियान था उसने इस आदमी से फल चीना था वो समझ गया था ये आदमे बिलकुल भी अच्छा नहीं है ऐसे में जियान इस पर कोई दया नहीं दिखाने वाला था जियान जल्दी से आसमान में पहुँच जाता है अभी के लिए जियान आसमान में बिना डोईकवी विंक्स के उड़ रहा था ये देखकर वो आदमी चौंक जाता है जियान उसे घूरते वे कहता है अगर तुम मरना नहीं चाते हो तो यहां से भाग जाओ वो आदमी जियान से उफल वापस चीरना चाता था पर जियान को बिना डोईकवी विंक्स के हवा में उड़ता देख वो ये समझ गया था कि जियान एक डाउजौंग लेवल का वारियर है और वो आदमी अभी के लिए डाउजौंग लेवल पर ही था ऐसे में उस जियान से बिलकुल भी लड़ नहीं सकता था आखिर में हार मानकर वो आदमी वहांसे भाग जाता है इधर दियान उस फल को हासिल करकर अभी कले काफी ज़्यादा कुछ था दियान एक फल के लिए उस फल को देखता है जिसके बाद उसे अपनी स्पेस्टो रिंग के अंदर रख लेता है लेकिन दियान वहांसे जाता नहीं है उस जगा को देखने लगता है जहांसे उस फल मिला था दियान ने मासर यावलाओ की छोड़ी वे कुछ किताबों में पढ़ा था जहां पर भी ये फल उखता है वहां पर ये फल सौ साल से जादा देर तक नहीं टिक पाता है लेकिन अभी के लिए जियान के पास जो फल था वो लगबग हजार साल पुराना था ऐसे में जरूर जमीन के अंदर ऐसा कुछ तो था जो इस जड़ी बूटी को उगने में मदद कर रहा था और वियान अभी के लिए उसी चीज का पता लगाना चाहता था वियान जल्दी से उस जगह पर खुदाई करने लगता है जहां पर उसे ए फल मिला था लगबग एक गंटे तक वियान खुदाई करता रहता है इस दौरान उसमें 30 पिट गहरा गंटा खोद लिया था लेकिन अभी तक उसे जमीन के अंदर से कुछ भी नहीं मिला था जियान अब कापी ज़ादा निरास हो जाता है उसने इसनी गहरी कुदाई कर ली थी लेकिन अभी तक उसे कुछ नहीं मिला था उस सोच में पढ़ जाता है कहीं ऐसा तो नहीं है कि उस किताम में जो भी लिखा था वो बस एक आफवा थी उसमें कोई सच्चा ही नहीं थी फिर सोच कर अब जियान तुदाई करने का मन छोड़ देता है और वो वहां से पीछे अटने लगता है लेकिन तभी उसके नजरें उस मिट्टी पर पड़ती है जिसे उसने खोद-खोद कर पिछले एक घंटे में निकाला था जियान उस मिट्टी के पास जाता है उस मिट्टी में एक अजीब सा मॉईश्चर था और मॉईश्चर की साथ सा जियान को उसके अंदर से एक एनरजी भी मैसूस हो रही थी साथी साथ उस मिट्टी की उपर जो हवा थी वो भी अभी के लिए काफी जादा मॉस्टिराइज हो गई थी और काफी जादा थंडी हो गई थी अचानल से आये इस फ्लू से जी एन चौँक जाता है लेकिन अब उसके चेहरे पर excitement दिखाई पड रही थी वो अब सुधाई जारी रखने का प्लैन करता है जी एन फिर से सुधाई शुरू करता है और लगबग आदे घंटे तक खोदने के बाद जी एन ने काफे बड़ा गड़ा खोद लिया था अभी के लिया जी एन ने शुरंगी बना ली थी जी एन अभी के लिया जमेन के काफे नीचे आ गया था वो जल्दी से अपने glaze flame जलाता है ताकि वो आसपास के मजारे को देख सके glaze flame जलाकर जी एन आगे बढ़ने लगता है आगे बढ़ते हुए वो एक जगा पर पहुंच जाता है जहां पर उसे एक बड़ा सा पत्थर दिखाई पड़ता है जयान उस पत्थर को ध्यान से देखने लगता है और चौंक जाता है क्योंकि ये पत्थर कोई normal पत्थर नहीं बल्कि holy stone था holy stone एक खाज तरह का पत्थर होता था जिसपेर अगर बैटकर कोई training करता था तो अपने शरीर की अंदर की demonic energy को आसानी से control कर पाता था क्योंकि ये पत्थर उसके शरीर की demonic energy को आसानी से दबा दिया करता था ऐसे में उस इंसान की training करने की speed नॉर्मल से काफी ज़्यादा बढ़ जाती थी वी एन उस पत्थर को उठाकर अपनी स्पेस्टो रिंग में रखने लगता है लेकिन तभी अचानस से जैसे उस पत्थर को हाँच लगाता है उसे अपने हाथों पर एक अजेस्टी स्टी पहाट नैसूस होती है वी एन अपने हाथों को देखने लगता है अब एक लिए उसके हाथों पर एक liquid लगा हुआ था वी एन ध्यान से उस liquid को देखता है और चौक जाता है चौक पर कहता है ये तो holy stone का liquid है holy stone का liquid holy stone से भी ज़्यादा rare होता था यहां तक के ऐसा कहा जाता था ये liquid ढूनना rank 7 की high grade जड़ी बूट्री ढूनने से भी ज़्यादा मुश्किल होता है ऐसे में इसकी rarity आसानी से समझी जा सकती थी जियान ध्यान से holy stone को देखने लगता है तो इसके बाद जियान holy stone की तुकड़े करना शुरू कर देता है हाँ holy stone काफी ज़्यादा कीमती था लेकिन उसका liquid holy stone से भी ज़्यादा कीमती होता था और अगर जियान को फो liquid चाहिए था तो उसे holy stone के तुकड़े करने ही पड़ते ऐसे में जियान उसके तुकड़े करने से पीछे नहीं अट रहा था holy stone का liquid एक बहुती important चीज थी क्योंकि इसका यूज करकर कोई भी ऐल्किमिस अपनी soul power बढ़ा सकता था अपनी spiritual energy का level बढ़ा सकता था और ऐसा भी कहा जाता था कि आज तक दिस ने इसे consume किया था वो वे इंसान आसानी से soul level 1 से soul level 2 पर पहुँच गया था यानि कि उस एल्किमिस के soul normal level यानि human level से soul level पर पहुँच गई थी और ये काफी बड़ी बात थी क्योंकि soul level पर पहुँचने के बाद ही कोई एल्किमिस rank 8 का एल्किमिस बन पाता था ऐसे में ये liquid दियन को rank 8 का एल्किमिस बनने में काफी मदद करता था दियान काफी देर तक उस पत्तर के तुकड़े करता रहता है और आकिरकार लगबग एक घंटे में उस सारा का सारा लिक्विड इखटा कर लेता है दियान अब इकले काफी ज़्यादा खुश था क्योंकि अभी उसे फेर रेल में आए ज़्यादा देर नहीं हुई थी पर इतनी देर में उसने काफी कीमती चीज़ इखटा कर ले थी दियान अब वहां से जाने लगता है लेकिन तभी उसे एक आवाज सुनाई पड़ती है दोस्त कीमती चीज़ों को बाटना दादा अच्छा होता है अगर हम उसे अपने तक ही रखते हैं तो हम कई लोगों को अपना दुश्मन बना लेते हैं इससे तुमारे लिए भी अच्छा यही होगा कि तुम इस लिक्विड को मेरे साथ शेयर करो और मुझे यह आधा लिक्विड दे दो अचानक चाहिए इस आवाद से स्तियन चौंक जाता है और आजपास देखने लगता है और इसी के साथ अमारा यह एपिसोड आज यहीं पर खत्म हो जाता है